दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में रेट डिफरेंस की एंट्री क्रेडिट नोट वाउचर में कैसे करी जाती है। तो दोस्तों ये सारी बातें आज हम बिजनेस के रियल वाउचर के साथ सारी बातें प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो दोस्तों जैसा कि हमारे पास ये इनवॉइस है जो आप देख रहे हो, इसी इनवॉइस के अगेंस्ट में हमने कस्टमर को क्रेडिट नोट इशू करना है रेट डिफरेंस का। अब रेट डिफरेंस का मतलब ये जो कस्टमर है, इस कस्टमर का हमने ये इनवॉइस बनाया है तीन हजार पाँच सौ रुपये का, यानी कि पैंतीस सौ रुपये का, और हमने कस्टमर से गलती से पाँच सौ रुपये ज़्यादा ले लिए हैं। तो अब ये जो पाँच सौ रुपये हमने ज़्यादा लिए हैं, इसका ट्रीटमेंट हम क्रेडिट नोट वाउचर में किस प्रकार करेंगे। अगर ये हमारा प्रोडक्ट टैक्सेबल है तो उसकी एंट्री किस प्रकार होगी, अगर ये प्रोडक्ट टैक्स फ्री होता तो उसकी एंट्री कैसे होती। तो क्योंकि दोस्तों ये जो इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं ये कहीं ना कहीं आपसे इंटरव्यू में जरूर पूछे जाएंगे। अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, आपने अभी अकाउंटिंग की जॉब की शुरुआत करनी है, तो ये आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें सारी बातें आज आपको प्रैक्टिकली सीखने को मिलेगी। तो इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट देखना, कोई भी स्टेप इस वीडियो का स्किप मत करना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो भी चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों ये बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में कंपनी ओपन है और इसी कंपनी में ये जो सेल इनवॉइस आप देख रहे हो इसकी एंट्री सेल वाउचर में करी हुई है। तो सबसे पहले हम उस ट्रांजैक्शन को देख लेते हैं। सेल वाउचर पर जाएंगे, मॉडिफाई पर जाएंगे और ये जीरो जीरो वन इनवॉइस नंबर है, डेट है एक पाँच दो हज़ार इक्कीस की। ओके करेंगे तो ये इनवॉइस आपके सामने आ जाएगा और आप यहाँ पर भी देख रहे हो ये टोटल अमाउंट तीन हज़ार पाँच सौ रुपये की है। अब बात आती है भी हमने इस कस्टमर से पाँच सौ रुपये ज़्यादा ले लिए तो पाँच सौ रुपये हमें इसके कम कैसे करने हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसका एक बेसिक समझना जरूरी है। एंट्री करना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि अगर आप कहीं इंटरव्यू पे जाओगे तो आपसे हो सकता है भी आपको ये किसी सॉफ्टवेयर में एंट्री करने के बजाय आपको इसकी मैनुअली रूप से जर्नल एंट्री बनाने को बोल दिया जाए तो उसका ट्रीटमेंट आप किस प्रकार करोगे। सबसे पहले हम इस बात को समझते हैं भी क्रेडिट नोट का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों जैसा आप ये इनवॉइस देख रहे हो, इस इनवॉइस में हमने पाँच सौ रुपये ज़्यादा लिए, यानी कि हमारी सेल पाँच सौ रुपये से ज़्यादा हो चुकी है, आप ये मान के चलेंगे। जबकि हमारे इस इनवॉइस के अकॉर्डिंग हमारी जो सेल वैल्यू है ये उनतीस सौ छियासठ रुपये और दस पैसे की है। इसमें दो सौ छियासठ रुपये पचानवे पैसे सी जी एस टी टैक्स है, दो सौ छियासठ रुपये और नाइन्टी फाइव पैसा S G S T tax है। तो यानी कि इन तीनों को मिला के पैंतीस सौ रुपये की अमाउंट बनती है। तो इसमें दोस्तों आपको पता है भी टैक्सेबल वैल्यू होती है वो हमारी सेल वैल्यू मानी जाती है। तो अब इस इनवॉइस के अकॉर्डिंग हमारी जो सेल है वो ज़्यादा हो चुकी है। अगर सेल ज़्यादा होगी तो जाहिर सी बात हमने कस्टमर से टैक्स भी ज़्यादा ले लिया, टैक्स ज़्यादा ले लिया तो नेट अमाउंट ज़्यादा बन गई। तो इसका ट्रीटमेंट हम एक एक्सेल के चार्ट के थ्रू समझते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, इसी इनवॉइस का मैंने एक चार्ट बनाया हुआ है। उनतीस सौ छियासठ की ये सेल वैल्यू है और ये पैंतीस रुपए की नेट अमाउंट है। अगर बात करें इसके जर्नल एंट्री की, तो दोस्तों जर्नल एंट्री हमारी इस प्रकार बनेगी इस क्रेडिट नोट वाउचर की, क्योंकि जो हमने 18% का ये प्रोडक्ट है, 18% सेल का हमने एक लेजर बनाया हुआ है और उस लेजर को ही हम वापस अब डेबिट करेंगे चार सौ बत्तीस रुपए और बहत्तर पैसे, क्योंकि अब देखो हमने पांच सौ रुपए ज्यादा लिए हैं, किस में से, इस पैंतीस सौ में से। अब ये पैंतीस सौ रुपए नेट अमाउंट है, क्योंकि अब ये जो अमाउंट है ये विद जीएसटी अमाउंट है। अगर पांच सौ रुपये ज्यादा ले लिए, अगर हम बात करें इस अमाउंट की पांच सौ रुपए की, अब इसमें भी तो टैक्स इंक्लूड होगा, तो हमें टैक्स इंक्लूड तो पार्टी के तो हमें पांच सौ रुपये पूरे ही जमा करने हैं, लेकिन हम जो सेल हमारी जो वापस डेबिट करेंगे वो चार सौ तेईस रुपये और बहत्तर पैसे से ही करेंगे। अब ये कैसे निकला, अब 500 इंटू सौ डिवाइड बाई 118 करेंगे, यानी कि 118 करेंगे तो हमारी ये टैक्सेबल वैल्यू निकल के आ जाएगी। और उसके बाद में हम 9% सीजीएसटी टैक्स को डेबिट करेंगे। कौन से टैक्स को, आउटपुट सीजीएसटी टैक्स को डेबिट करेंगे, क्योंकि हमने जो टैक्स सेल पे लगाया था वो हमारा एक तरीके से आउटपुट सीजीएसटी टैक्स होता है और आउटपुट एसजी टैक्स होता है। तो हम वापस टैक्स को ही रिवर्स कर रहे हैं, ये हमारा कोई अब इनपुट नहीं कैलकुलेट होगा, जो हमारा आउटपुट था उसी में से कम होगा। तो ये सारी बातें सबसे पहले हम बिजी सॉफ्टवेयर में इसका इफेक्ट कहाँ पे पड़ेगा ये देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देखते हैं, जहां हमारी सेल हमें शो होती है। डिस्प्ले पर हम जाएंगे, फाइनल रिजल्ट पर जाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पर जाएंगे और इसको मैं F2 के साथ ओपन कर लेता हूं। तो अब यहाँ पर देख रहे हो हमारी जो सेल है ये जीएसटी 18% कंप्यूटर पार्ट सेल की है और उनतीस सौ छियासठ रुपये दस पैसे की है। और ये वही इनवॉइस आ रहा है हमारा, एक इनवॉइस है इसमें। अगर इसी इनवॉइस के आधार पर अगर हमारी जीएसटी की रिटर्न हम देखें तो जीएसटी रिटर्न के लिए हम जीएसटी रिपोर्ट पर आएंगे, जीएसटी रिटर्न पर आएंगे। सबसे पहले हम जीएसटीआर 1 को देखेंगे। तो 1 में भी आप देख रहे हो यहाँ पर टोटल इनवॉइस की वैल्यू पैंतीस रुपये है, जिसमें टैक्सेबल वैल्यू दो हजार नौ सौ छियासठ रुपये और दस पैसे की आ रही है। अब इसमें कोई भी हमारा अभी तक रिवर्स हमने एंट्री करी नहीं है। अब अगर रिवर्स टैक्स करेंगे तो ये हमारा नेट सेल जो टैक्सेबल सेल है उसमें से लेस हो जाएगी। अब हम बात करते हैं भी टोटल लेस करने के बाद में कितनी अमाउंट हमारी सेल की वैल्यू रह जाएगी। तो अगर हम बात करें भी चार सौ तेईस रुपये और बहत्तर पैसे हमारी टैक्सेबल वैल्यू हो जाएगी। अगर इसके हम टैक्स की बात करें तो अड़तीस रुपये और चौदह पैसे एक साइड का टैक्स हो जाएगा, यानी कि सीजीएसटी टैक्स, और अड़तीस रुपये चौदह पैसे हमारा एसजीएसटी टैक्स हो जाएगा। अगर हम तीनों की टोटल करें तो ये पाँच सौ रुपये बन गया। अब हमें इनको करना है माइनस, तो हम सब एक बार इस पे माइनस का निशान लगा देंगे।
माइनस, इसके आगे भी हम माइनस कर देंगे, यहाँ पर भी हम माइनस कर देंगे, तो अब माइनस पाँच सौ। अब हमारी जो टोटल सेल है इसमें से अगर हम माइनस करेंगे तो आप देख रहे हो हमारी जो सेल है वो पच्चीस सौ बयालीस रुपये और अड़तीस पैसे की रह जाएगी। और इस तरीके से हम सभी को ही कर लेते हैं तो जो हमारा इनवॉइस की जो वैल्यू है वो तीन हज़ार रुपये ऑटोमेटिक आ जाएगा, यानी कि कस्टमर का बैलेंस। अब कस्टमर के खाते में पैंतीस रुपये तो डेबिट बोलेगा और पाँच सौ रुपये उसके खाते में क्रेडिट हो जाएंगे, तो नेट बैलेंस उसका तीन हज़ार रुपये ही रह जाएगा, क्योंकि अब इनवॉइस को हम चेंज कर नहीं सकते, इनवॉइस एक बार इश्यू हो चुका है। तो अब हम करते हैं क्रेडिट नोट वाउचर की एंट्री, और एंट्री करने के बाद में क्या इफेक्ट आएगा उसको भी देखेंगे। इसलिए इस वीडियो को आप शुरू एंड तक कंप्लीट देखना, कोई भी स्टेप इस वीडियो का स्किप मत करना, आपको अच्छी तरीके से सारी बातें समझ में आ जाएगी। तो इसके लिए हम जाएंगे ट्रांजैक्शन पर, और ट्रांजैक्शन पर जाने के बाद आपको यहाँ पर देख रहे हो क्रेडिट नोट के दो ऑप्शन दिखाई देंगे। एक तो आपको क्रेडिट नोट यहीं दिख जाएगा सेल रिटर्न का, और एक क्रेडिट नोट आपको दिखेगा यहाँ पर। अब हमें कोई सेल रिटर्न तो नहीं करी है क्योंकि हमारे पास कोई प्रोडक्ट तो वापस आया नहीं है, और प्रोडक्ट तो उतना ही रहना, लेकिन हमने गलती से उस पर पैसे ज्यादा ले लिए, तो उस कंडीशन में हम इस क्रेडिट नोट वाउचर का यूज करेंगे। तो हम क्रेडिट नोट इसको यूज करेंगे, ऐड करेंगे, और उसके बाद हम डेट भी एक पाँच एक बार कर लेते हैं। और उसके बाद में आपको जीएसटी नेचर में तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, credit note issued against sale या debit note received against purchase. तो अभी हमने कस्टमर को हमने कस्टमर को सेल किया है तो क्रेडिट नोट भी हमें इश्यू करना पड़ेगा। तो हम फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, यानी कि credit note issue against sale. हम जो हमारी सेल करी है उसी के अगेंस्ट हम क्रेडिट नोट को कर रहे हैं। अगर ये हमारा प्रोडक्ट होता टैक्स फ्री का, आप देख रहे हो ये इनवॉइस है, इसमें टैक्सेबल है। अगर ये प्रोडक्ट हमारा टैक्स फ्री का होता तो हमें इस ऑप्शन जो हमारा बिजी सॉफ्टवेयर में ऑप्शन है तो हम इसको नोट एप्लीकेबल भी कर सकते थे, या अगर आप credit note issue against sale करते तो वो कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं, क्योंकि उसमें टैक्स का कोई ट्रीटमेंट नहीं होता है। अब ये टैक्स का ट्रीटमेंट होगा इस इनवॉइस के अगेंस्ट में, तब हमें ये क्रेडिट नोट अगेंस्ट सेल का ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा। क्रेडिट हम करेंगे श्याम ट्रेडिंग कंपनी को, और इसकी नेट अमाउंट को हम करेंगे क्रेडिट पाँच सौ रुपये से। मेथड रहेगा एडजस्टमेंट करेंगे, एडजस्टमेंट में वही इनवॉइस आ जाएगा जीरो जीरो वन और पैंतीस सौ रुपये की अमाउंट वाला आप देख रहे हो यहाँ पर, ओके करेंगे। अब उसके बाद हम डेबिट वापस किसको करेंगे, जो हमने सेल का लेजर बनाया था जीएसटी अठारह परसेंट सेल कंप्यूटर पार्ट्स का। अब इसको पाँच सौ रुपये से पूरे अमाउंट को हम डेबिट नहीं करेंगे, इसको जो डेबिट हमें करेंगे चार सौ तेईस रुपये और बहत्तर पैसे से, चार सौ तेईस रुपये और बहत्तर पैसे। अब उसके बाद में वापस हम डेबिट करेंगे सीजीएसटी आउटपुट टैक्स है जो हमारा, इसको ही वापस हम रिवर्स करेंगे। इसका रहेगा अड़तीस रुपये और चौदह पैसे। और इस तरीके से अब एस जी एस टी आउटपुट है वो अड़तीस रुपये चौदह पैसे हो जाएगा। और ये नेट अमाउंट आप दोनों साइड के देख रहे हो पाँच सौ रुपये के बराबर हो गई है। और यही हमने एक्सेल में जर्नल एंट्री बना के रखी हुई है, क्योंकि दोस्तों अब क्रेडिट नोट अब ये पाँच रुपए का भी हो सकता है या पाँच हजार रुपए का भी हो सकता है, पाँच सौ रुपए का हो सकता है, ये कोई मैटर नहीं है। बस आपको ट्रांजेक्शन की सबसे पहले मैनुअली उसकी जर्नल एंट्री क्या बनेगी वो आपके माइंड में होना जरूरी है। और इस वाउचर को जैसे हम सेव करेंगे तो कुछ इस तरीके का ये विंडो हमारे सामने ओपन होएगी। अब ये रहेगी हमारी भी adjustment of debit note credit note. अब ये श्याम ट्रेडिंग का है, इनवॉइस है, तो इसमें हम जो रीजन है वो हमारा करेंगे अदर्स, क्योंकि ये रेट डिफरेंस का है। अब यहाँ पर आपको ओरिजिनल इनवॉइस नंबर डालना है। जैसे आप ओरिजिनल इनवॉइस नंबर यहाँ पर फिलअप करेंगे तो इसकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको ऑटोमेटिक आ जाएगी। उसकी डेट, एचएसएन कोड, यूनिट्स क्या आती है, डिफरेंस अमाउंट कितने का है और सीजीएसटी और एसजीएसटी की वैल्यू कितनी है। तो और उसके बाद में हम इसको करेंगे यहाँ से save. Okay, invalid row zero zero one हम करेंगे और ये टाइप ऑफ रजिस्टर हो जाएगा और इसको कर देंगे सेव। और इस वाउचर को हमने सेव कर दिया। अब इफेक्ट देखते हैं हमारी टोटल सेल पे कितना आया है। तो सबसे पहले डिस्प्ले पर जाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को वापस देख लेंगे। तो अब यहाँ पर देख रहे हो हमारी जो सेल है वो पच्चीस सौ बयालीस रुपये और अड़तीस पैसे की हो गई है। और यही हमने यहाँ पर हमारे एक्सेल की सीट में निकाली थी पच्चीस सौ बयालीस रुपये और अड़तीस पैसे की। अब इसका इफेक्ट हम जीएसटी के रिटर्न पर भी देख लेते हैं। जीएसटी रिपोर्ट पर जाएंगे, जीएसटीआर रिटर्न पे जाके जीएसटीआर वन को देखेंगे। तो अब यहाँ पर देख रहे हो, अब इसमें ये जो क्रेडिट नोट है हमारा, अब ये क्रेडिट नोट पैंतीस सौ में से पाँच सौ माइनस हो जाएगा तो नेट वैल्यू तो तीन हज़ार रुपये रहेगी। और ये जो टैक्सेबल वैल्यू चार सौ तेईस रुपये बहत्तर पैसे, ये हमारी जो पहले जो वैल्यू आ रही थी उसमें से माइनस होकर पच्चीस सौ बयालीस रुपये और अड़तीस पैसे की आ जाएगी। और इस तरीके से हमारा जो टैक्स है, जो पहले हमारा जो टोटल टैक्स की हमारी जो लायबिलिटी बन रही थी वो पाँच सौ तैंतीस रुपये और नब्बे पैसे की थी। अब ये छिहत्तर रुपये और अट्ठाईस पैसे घटने के बाद में चार सौ सत्तावन रुपये और बासठ पैसे की रह जाएगी। और अब हम देख लेते हैं श्याम ट्रेडिंग कंपनी के कस्टमर का लेजर। तो इसके लिए हम शॉर्टकट कंट्रोल एल भी यूज कर सकते हैं। श्याम ट्रेडिंग रहेगा और एफ टू के साथ ओपन करेंगे। तो आप देख रहे हो अब इसका जो नेट बैलेंस है ये तीन हज़ार रुपये रह गया क्यों, और इसका डेबिट अमाउंट थी पैंतीस रुपये का जो इनवॉइस था जीरो जीरो वन का, और उसके बाद में पाँच सौ रुपये उसके क्रेडिट नोट के थ्रू उसके क्रेडिट हो गए। तो नेट इफेक्ट इसका बैलेंस पर आ जाएगा तीन हज़ार रुपये से। तो दोस्तों ये था आज का बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में रेट डिफरेंस के क्रेडिट नोट वाउचर की एंट्री करना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज वो भी कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।